Hello everyone and welcome to my channel. मेरा नाम है वरुण कुमार और मैं हूं आप लोगों का Indian Bullionaire. So last to last वाली वीडियो में मैंने आप लोगों से पूछा था कि इन सारे पैकेजेस में से किसको अनबॉक्स पहले करा जाए, एंड I think maximum जो कमेंट्स थे वो AJIO यानी कि नंबर फाइव वाले पैकेज के लिए आए थे। तो ये जो ई जोरी वाले पैकेज हैं इनको हम करते हैं साइड और अब बात कर लेते हैं हम अपने AJIO वाले पैकेज की। ये पैकेज मैंने ऑर्डर किया था ट्वेंटी जून को और ये डिस्पैच हो गया था ट्वेंटी फर्स्ट जून को एंड डिलीवरी मिल गई थी मुझे ट्वेंटी सेकेंड जून को। मतलब दो दिन का टर्न अराउंड टाइम था और एक दिन में डिलीवरी। फैंटास्टिक। ई कॉम एक्सप्रेस के थ्रू आया था और दिल्ली से दिल्ली। इस मेटालिक टाइप बॉक्स में ये सिक्योरिटी सील आई है, इसको खोलते हैं। हमारा जो प्रोडक्ट है वो रिवील हो चुका है यहाँ पर, बट फिर भी मुझे इसको साइड में रखना पड़ेगा। एंड हमें पैकेजिंग में क्या आया है, यहाँ पर कुंदन का ये प्लास्टिक सा होता है, I think इसमें आप सॉरी कार्डबोर्ड सा होता है, पेपर सा होता है इनफैक्ट, जिसके अंदर आप इस प्रोडक्ट को रख के किसी को गिफ्ट कर सकते हो इफ you want. अगर आपको खुद प्रिजर्व करना है तो भी कर सकते हो। ये हमारी invoice and then we have some paper work. इस पेपर वर्क में काफ़ी और पेपर वर्क होगा। पहला जो है हमें एक ब्रोशर मिला है जहाँ आप देख सकते हो gold purity triple nine point nine percent, silver purity triple nine point nine percent, gold foiled handmade frames purity ninety nine point nine percent. क्या क्या प्रोडक्ट्स ये बेचते हैं, gold coins, silver coins, pendants, silver coloured coins and silver pendants, ये सारी चीज़ें हैं। एंड बाकी सारी डिटेल्स अगर आप पढ़ना चाहते हो कौन से कौन से डिनोमिनेशन में एंड स्टफ। यहाँ पर और क्या लिखा हुआ है, Swiss product quality and then पीछे आउटलेट्स शो करे हुए हैं और आप कहाँ कहाँ ले सकते हो, कहाँ कहाँ इनके I think stores हैं। काफ़ी दूर तक कवरेज हो चुकी है, काफ़ी एक्सपैंड कर चुके हैं लोग। इसके अलावा क्या मिला है हमें, we have this certificate of guarantee जिसके अंदर twenty first June two thousand twenty one Kundan refinery private limited की एक स्टैम्प है। एंड यहाँ पर आपको कुंदन के बारे में कुछ पता चलेगा, उनकी purity, N A B L certified lab, refining and quality assurance show कर रखा है, product packaging, hundred percent buy back policy, इसके बारे में थोड़ी देर में बात करेंगे। buyback काफ़ी पॉपुलर हो रखा है आजकल, तो इसके बारे में भी बात कर लेंगे। Outlets and how to contact them. इसके अलावा भी और पेपर वर्क है। Okay, we have this classic card, ये मुझे बहुत अच्छा लगता है। Thank you for your order and that's about it. तो ये रहा हमारा प्रोडक्ट इस सर्टी कार्ड में, बट प्रोडक्ट थोड़ा मिस अलाइंड है। ये काफ़ी सारी कंपनीज के साथ हो रहा है इशू। काफ़ी सारे लोगों का तो जो बार होता है वो नीचे तक छुप जाता है, तो पता नहीं चलता कि प्रोडक्ट अंदर है कि नहीं। इसीलिए मैं आप लोगों को एक टिप देना चाहता हूँ, जब भी आप गोल्ड, सिल्वर या कुछ भी एक्सपेंसिव ऑर्डर करते हो, एटलीस्ट अपने लिए एक वीडियो ज़रूर बना लेना अनबॉक्सिंग की, ताकि अगर ऐसा कोई सिचुएशन होता है जिसमें इन केस सर्टिकार्ड ही खाली आता है या प्रोडक्ट आपको दिखता नहीं है या कुछ भी होता है, तो आपके पास प्रूफ होता है कि ये प्रॉब्लम है।
तो आज जो मैं product रिव्यू करने वाला हूँ वो है Kundan Refinery से। यस, आज से पहले भी हमने काफ़ी वीडियोस बनाई हैं, अप्रॉक्सीमेटली मे बी 3-4, बट आज हम गोल्ड की बात करें। ये मेरा पहला Gold Bar है, गोल्ड आइटम है फ्रॉम Kundan Refinery. तो सर्टिफिकेट को देखते हैं, फिर product को बाहर निकालेंगे, ऑब्वियसली बाहर निकालेंगे। This is a premium product, premium price दिया है हमने इसका, ऐसे नहीं आना चाहिए बट चलो कोई बात नहीं, लेकिन हम इस product को इसमें से निकालेंगे। और मैं आगे बताऊंगा कि मैंने आजकल प्रीमियम प्रोडक्ट्स को भी सर्टिफिकेट में से निकालने का क्यों सोचा। तो यहाँ पर अगर आप बाहर देखोगे तो triple nine point nine fine gold लिखा हुआ है एंड यहाँ पर थोड़े फ्लावर्स बने हैं। I like the design, the colour of the certificate, gold और रेड, you know जैसे बैकग्राउंड है ना वैसे अच्छा लगता है, काफ़ी अच्छा लगता है। तो यहाँ पर कुंदन लिखा है, Kundan refinery dot com, refiner, importer, exporter, and then here you have Kundan refinery private limited, ऐसे सर्टिफिकेट नंबर 001713। Fineness है ट्रिपल नाइन पॉइंट नाइन, यानी कि एक 24 Karat Gold Bar है जिसका Fineness ट्रिपल नाइन पॉइंट नाइन है, या फिर हम कहेंगे 99.99% प्योर है। इसका वेट है 1 ग्राम। Weight Tolerance कहीं भी मेंशन नहीं है, इसका मतलब है जीरो Weight Tolerance है, आपका कभी भी वेट जितना मेंशनड है उससे कम नहीं निकलेगा। अब इसे सर्टिफिकेट में से निकाल लेते हैं। सर्टिफिकेट में से निकालने से पहले इसे पील कर लेते हैं क्योंकि काफ़ी सेटिस्फाइंग एक्सपीरियंस होता है। Let's see अगर कुछ अच्छी आवाज़ आए तो। I don't know, that did not really sound that cool. Yes, that was satisfying. ये सर्टिफिकेट में से निकालना तो बहुत ही बड़ा चैलेंज था, बिल्कुल हल्क जैसी फीलिंग आई मुझे, but at least it's safe, secure and tamper proof. अब हम ये product की बात करते हैं जो ये इतू सा Gold Bar है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये लॉर्ड गणेश यानी कि Ganesh Ji वाला डिज़ाइन है and this is a 1 gram gold bar. तो 1 ग्राम के हिसाब से आपको ये चीज़ तो ज़रूर माननी चाहिए और एक्सेप्शन मार देना चाहिए कि अगर आपका मान लो क्वालिटी अच्छी नहीं है डिज़ाइन की, because they are trying their very best, but this is exceptional because we are paying a premium price point. तो हम एक्सपेक्ट करेंगे ये कि हमें ये बिल्कुल मस्त दिखे। अगर आप 999.0 का गोल्ड लेते हो और आप ज़्यादा पैसे भी नहीं पे करते हो, डिज़ाइन थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा आता है, you can cut some slack, but if you are paying more then you expect more, right. तो यहाँ पर दो एरो टाइप डिज़ाइन बना हुआ है and you have Ganesh ji here. इसका पीछे I think आपका पूरा रिफ्लेक्टिव गोल्ड है और जो बॉर्डर्स है वो फ्रॉस्टेड गोल्ड से बना है। एक बार इसकी एज देख लेते हैं, और सो स्मॉल, ओके।
Nice and shiny and reverse वो ओके तो ऊपर आपको कुंदन का ब्रांडिंग दिख रही है, लोगो दिख रहा है, फिर नीचे लिखा है one gram fine gold triple nine point nine, super shiny glossy and इसके जो बॉर्डर्स हैं सेम फ्रॉस्टेड गोल्ड से बने हैं। तो ये रही इनवॉइस जो AJIO ने हमें भेजी है। One gram twenty four carat triple nine point nine Lord Ganesh yellow gold coin bar. और यहाँ आप देख सकते हो इन लोगों ने हाथ से लिखा हुआ है कि कौन सा सीरियल नंबर वाला सर्टिफिकेट के साथ भेज रहे हैं। जैसे कि यहाँ देख सकते हो वन सेवन वन थ्री लिखा हुआ है, सेम चीज़ यहाँ डिस्प्लेड है। आई थिंक वो अपने कैमरा रिकॉर्डिंग के लिए, सीसीटीवी रिकॉर्डिंग के लिए या फिर जो प्रोडक्ट हम किसको भेज रहे हैं उसको ट्रैक रखने के लिए होता है। सो, जिस दिन मैंने इसे खरीदा था, आई थिंक मार्केट में प्राइस फोर्टी एट थाउजेंड या forty nine thousand rupees पर टेन ग्राम गोल्ड चल रहा था, excluding GST making charges. तो यहाँ यूनिट प्राइस आप देख सकते हो पड़ा है five thousand three hundred eight rupees and I think tax टूक्स मिला के जो कि वन सिक्सटी रुपीज़ का था, हमें ये पड़ा फाइव फोर सिक्स एट। तो yes, it sounds very expensive, but actually मेरे पास कुछ AJIO कैश पड़ा हुआ था, या पता नहीं AJIO वॉलेट पॉइंट्स पड़े हुए थे कुछ परचेसेस और रेफरल के बाद, तो अराउंड फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ का था। तो मैंने उसे यूज़ करा अपने ट्रांजैक्शन में, फिफ्टी फोर सिक्सटी एट में से माइनस कर लो, तो मुझे ये चिन्नू सा गोल्ड बार पड़ा अराउंड थ्री नाइन सिक्स एट का। So I think it's a very good deal, four thousand के under after all the discounts and all. और मैं आप लोगों के साथ भी कुछ शेयर करना चाहता हूँ इन्फॉर्मेशन। अगर आप लोगों ने अभी तक AJIO पे अकाउंट नहीं बनाया है और आप बनाना चाहते हैं तो आप मेरे रेफरल कोड से अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं, या फिर नीचे जो लिंक दी हुई है डिस्क्रिप्शन में उससे क्लिक करके अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं और आपको सौ से लेके मे बी डेढ़ सौ या दो सौ रुपये तक डिस्काउंट मिल सकता है। कोई मिनिमम परचेस नहीं होती है जितना मुझे याद है, और वो जो डिस्काउंट होगा वो I think within seven days expire हो जाता है। तो AJIO पर आईसीआईसीआई डेबिट और क्रेडिट कार्ड पर डिस्काउंट चल रहा है, I think up to one thousand rupees off, minimum three thousand rupees की ट्रांजैक्शन फर्स्ट जुलाई से एट जुलाई को चलेगी वो। तो अगर आपको अकाउंट क्रिएट करके साइन अप करके क्रेडिट कार्ड का डिस्काउंट के साथ साथ या एडिशनल डिस्काउंट चाहिए तो make sure to use my referral code और click the link in the description to create your account. आपके सामने कुछ अलग अलग कुंदन के प्रोडक्ट्स हैं, जैसे कि उनका एक silver bar, silver pendant and then a gold bar. तो ये जो सिल्वर बार है, आई थिंक मैंने तीन चार साल पहले लिया था, आई फॉरगॉट, वीडियो बनाई थी। तो ये देख सकते हो triple nine point zero fineness जब सिल्वर ये लोग देते थे तब के टाइम का है। And look at the beautiful bar, it's very shiny, आज तक बिल्कुल वैसे ही है जिससे लिया था। सिंस आई थिंक इसमें से निकाला नहीं था maybe, but it's looking good as new. अब एक बार पेंडेंट भी आप लोगों को दिखा देता हूँ, सिंस ये लिया था दो हज़ार बीस अक्टूबर में, तो ये गुरु नानक जी वाला पेंडेंट है। अगर आप देखोगे नॉर्मल वेयर टेयर तो आपको यहाँ दिखेगा बिकॉज ये हमने यूज़ किया है इस सिल्वर की चेन में।
और बट गुरु नानक जी का ये जो डिज़ाइन बनाया है ये अभी भी ग्लॉसी है, जैसे उस दिन लिया था। डिज़ाइन में कोई फ़र्क नहीं आया, कोई वेरिएशन नहीं है, and that is a good thing. Side से प्रोडक्ट देख सकते हो। अगर हम पीछे की बात करेंगे तो यहाँ पर कुछ ज़्यादा टार्निश दिख रहा है। फर्स्ट ऑफ ऑल ये ट्रिपल नाइन पॉइंट ज़ीरो का सिल्वर है एंड सेकेंड ऑफ ऑल इसे हम डेली यूज़ कर रहा है, तो आई थिंक इसकी वजह से इसकी हालत ऐसे हुई है। यहाँ पर आप देख सकते हो ट्रिपल नाइन पॉइंट ज़ीरो का सिल्वर इनका कैसा सर्टी कार्ड में जो बंद है बिल्कुल चमक चमक सा दिख रहा है। सो, यही डिफरेंस होता है अगर आप किसे प्रिजर्व करना चाहते हो वर्सेस यूज़ करना चाहते हो। अब ये यूजेबल चीज़ है, ये गिफ्ट करने के लायक भी है, तो यूज़ करोगे तो ऐसे होगा ही। बट सिल्वर इज़ सिल्वर, इसको भी मेल्ट करके उतना ही निकलेगा, उसको भी मेल्ट करके जितने का होगा उतना ही निकलेगा, कोई डिफरेंस नहीं होता है। So don't be worried about that. तो यहाँ मैंने आप लोगों के लिए तीन और ब्रांड्स ऐड कर लिए हैं। कुंदन के ट्रिपल नाइन पॉइंट नाइन के अलावा एम एम टी सी पैम का triple nine point nine, B R P L यानी कि बैंगलोर रिफाइनरी प्राइवेट लिमिटेड का ट्रिपल नाइन पॉइंट नाइन और यहाँ आर एस बी एल का triple nine point zero. Triple nine point nine वाला मेरे पास प्रोडक्ट नहीं है इस टाइम। तो अगर आप लोग एक कंपैरिजन वीडियो चाहते हैं, जैसे मैंने एक टाइम पे बनाई थी R S B L versus Bangalore refinery versus M M T C PAMP, अगर आप इन चारों में से कोई कंपैरिजन वीडियो देखना चाहते हैं, जैसे अगर हम triple nine point nine, triple nine point nine, triple nine point nine को कंपेयर करें M M T C PAMP, B R P L और कुंदन, या फिर M M T C PAMP और कुंदन के बीच में कोई कंपैरिजन वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज़ नीचे कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं। डू नोट, ये एक पाँच ग्राम का बार है इसलिए आपको ये बड़ा लग रहा है। एक ग्राम में मेरे पास एम एम टी सी पैम्प का कोई गोल्ड नहीं है, इसलिए मैं अभी उसे नहीं शो कर पाऊंगा, लेकिन फ्यूचर में मैं ज़रूर अक्वायर करने वाला हूँ। काफ़ी लोगों को ये भी कंसर्न था कि ये जो गोल्ड बार है काफ़ी छोटा लग रहा है। लेट मी शो यू, अगर ये बी आर पी एल से हम कंपेयर करें तो कितना डिफरेंस है। I think it's almost the same. अगर कोई ज़्यादा लंबा होगा इसका मतलब वो बार पतला होगा, अगर कोई बार छोटा होगा इसका मतलब है वो दूसरे वाले से मोटा होगा। सो, ये एक नॉर्मल चीज़ है। अब एक ग्राम में आप क्या ही एक्सपेक्ट कर सकते हो, but still gold is gold. तो मैंने आप लोगों को बोला था कि मैं आप लोगों को buyback के बारे में थोड़ी देर में बताऊंगा। हम गारंटी करते हैं कि हम आपसे खरीदेंगे कोई भी प्रेशियस Metal जो आपको भी चाहिए कभी भी किसी भी टाइम पर, और उसको करंट मार्केट रेट पर देंगे आफ्टर डिडक्टिंग मेकिंग चार्जेस। तो देखो, गोल्ड के प्राइस में आपका जो बेस गोल्ड प्राइस होता है उस पर आपका टैक्स प्लस मेकिंग चार्ज लगता है, तब जाके एक प्रोडक्ट का प्राइस निकलता है। बाकी और और ओवरहेड्स होते हैं वो अंदर इंक्लूडेड होते हैं। बट अगर हम बात करें ये लोग क्या ऑफर कर रहे हैं, तो इन्होंने बोला है कि जो भी गोल्ड का प्राइस होगा उसके ऊपर जो मेकिंग चार्जेस और टैक्स होता है उसको काट कर बेसिकली गोल्ड प्राइस जो होगा मार्केट का उसके हिसाब से देंगे। अब इसको अवेल करने के लिए आई थिंक इन्होंने अपने वेबसाइट पर अपडेट कर दिया टर्म्स एंड कंडीशंस। ऐसा है कि आपको किसी भी इनके आउटलेट में जाना पड़ेगा अपना गोल्ड या सिल्वर लेके। आई थिंक ऑनलाइन भी कर सकते हो, लेकिन अगर आप आउटलेट पे लेके जाओगे, अगर सर्टिफिकेट में बंद होगा प्रोडक्ट तो फिर तो आई थिंक वो ले लेंगे बिना चेकिंग के। आई थिंक अगर टैम्पर्ड होगा तो फिर वो उनको लैब भेजना पड़ेगा। लैब आई थिंक कहीं मेंशन था कि फ्री ऑफ कॉस्ट वो टेस्ट करेंगे, बट आई थिंक भेजना आपको पड़ेगा। रिफाइनरी एक्चुअली उत्तराखंड में, I am not sure lab कहाँ है, बट आपको वहाँ भेजना पड़ेगा, वो टेस्ट करेंगे, उसके बाद इनिशिएट करेंगे बाय बैक वैल्यू के हिसाब से। पाँच दिन लगेंगे आई थिंक ऑनलाइन बैंकिंग या जो भी है ऑनलाइन वो पैसे ट्रांसफर करेंगे। So yes, it is a bit of a hassle.
अगर ये प्रोडक्ट टेम्पर्ड है। मैंने निकाल दिया इसमें से क्यों? अब मैं दो तीन महीने जितने भी टाइम ब्रेक पे था, मैंने सोचा था कि ये जो buyback पॉलिसीज़ हैं काफ़ी जगह ना इतनी इंटरेस्टिंग नहीं है, बिकॉज इतने सारे टर्म्स एंड कंडीशंस हैं, उसके वजह से इंसान फंस जाता है। कहीं पे आपको प्रोडक्ट शिप करना है, कहीं पर वैल्यूएशन में टाइम लगेगा, उससे जल्दी होता है कि आप किसी लोकल ज्वेलर के पास जाओ, वो आपको इंस्टेंट वैल्यू बता देगा, चाहे सर्टिफिकेट के अंदर हो या बाहर हो, उसको सिर्फ गोल्ड से मतलब है। तो ये जो buyback पॉलिसीज है अब मुझे थोड़ी थोड़ी गिमिक लगनी शुरू हो रही हैं until I test it on my own. अब मैंने इसमें से निकाल दिया, मैं इसको टेस्ट तो नहीं कर सकता बिकॉज वहाँ पर जाके वो कहेंगे ये करो वो करो, and no, I don't want to do that. If I want cash on the spot, if I want online bank transfer on the spot, उन्होंने चेक कर दिया, सब कुछ हो गया, तो local jeweller is there for you. So that is why I recommend कि अगर आपको buyback पॉलिसी पे रिलाई नहीं करना, you don't want very low pricing या फिर आपको इतना टाइम वेट नहीं कर सकते हो, then it's best to check with your local jeweller या फिर Muthoot gold point and other जो जो अवेलेबल है रिसोर्सेज, आप वहाँ ट्राई कर सकते हो। बहुत सारे लोग मुझसे ये पूछते हैं कि ये जो आप गोल्ड कॉइन और बार ले रहे हो इसमें कोई हॉलमार्क तो है नहीं, तो कुछ गड़बड़ होगी तो क्या करोगे? अब मैं आपको बता देता हूँ, BIS ने अभी तक गोल्ड कॉइन्स और बार्स पे ये नहीं बोला है कि हॉलमार्क कंपलसरी है, तो इसीलिए ये हॉलमार्क नहीं है। लेकिन इनकी यानी कि Kundan Refinery की जो रिफाइनरी है उत्तराखंड में, उसे BIS ने गोल्ड रिफाइन करने के लिए लाइसेंस दिया हुआ है। तो देयर इज दैट, हॉलमार्क नहीं है, येस इट्स नॉट देयर और इट्स नॉट कंपलसरी, तो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि हॉलमार्क नहीं है तो गोल्ड नकली हो जाएगा। अभी ज्वेलरी के लिए है, और जो ज्वेलरी के नए मैंडेट्स आए हैं, जो नई इन्फॉर्मेशन आई है, उस पर भी मैं वीडियो बनाऊंगा बहुत जल्द, सो स्टे ट्यून्ड। अगर आप लोगों को आज की ये वीडियो अच्छी लगी है और बाकी के जो पैकेजेस हैं उसकी भी वीडियो जल्द चाहते हो, then please make sure to hit the like button और नीचे कमेंट करें आपके जो थॉट्स हैं Kundan Refinery और इनके जो प्रोडक्ट्स हैं उससे रिलेटेड, या कोई भी अगर आपके पास क्वेश्चन है तो नीचे ड्रॉप कर सकते हैं। साथ साथ शेयर करें इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ। ज्वाइन कर सकते हैं आप लोग मेरा टेलीग्राम ग्रुप, एक्चुअली दो ग्रुप्स हैं, डिस्कशन और एक डील्स एंड प्राइस अपडेट से रिलेटेड, वो ज्वाइन कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। Check out my Instagram and my Twitter, जहां पर मैं न्यूज एंड इंटरेस्टिंग स्टफ जो होता है वो ऑफन आजकल शेयर करता हूं। And in the end, do not forget to subscribe to this channel and hit the bell icon for notifications. So in the end, thanks for watching.